प्रदेश में लोकसबचनाव पर नाम जारी होने के बाद राजधानी के कई सम्विधनशीन इलाकों में तनाव देखा जा रहा है। रोकसबचनाव के रिजल्ट के दोरान भी राजधानी के भटा बस्टी थाना इलाके में एक राजनितिक दल के कारेकरताओं पर पत्राओ करने की घटना सामने आई थी। हारा कि घटना की सूचना मिलते ही भट्टा बस्ती थाना पुलिस के साथ कई थानों की पुलिस मौके पर पहुची और दोनों पक्षों से समझाईश करके पूरे मामले को शांत करवा दिया था DCP जेपुर नौर्थ मनोज कुमार ने बताया कि भट्टा बस्ती में देर रात को समेंदुची रिलाकों में अतिरिक्त पुलिस जापता तैनात किया गया है साथी लोगों से शांती बनाए रखने की भी अपील की है कल शाम को थोड़ा सा भट्टा बस्ती में तनाओ की सूचना आई थी और हमारी पुलिस चुनकी चुनाव नतिजों के देखते वे पहले से ही तैनाती तत्पर्थी तो उन्होंने तत्काल रूप से दोनों प्रक्सों को अलग दलग करके और तनाओ की स्थिति में तत्काल सांती काईमिस पुलिस द्वारा की गई तुछ लोगों को पड़ाने फिरस नहीं अई ऐसा कुछ ही नहीं है बिल्कुल मौके पे शांती तत्काल स्ताफिक कर दीगी थी और उसके बाद से लगातार शांती है पुलिस जापता हमने एतियातन जरूर तैनात कर रहती